अध्याए पांच पर हे भायों, तुम तो अंधकार में नहीं हो, कि वो दिन तुम पर चोर की नाई आ पड़े, क्योंकि तुम सब जोती की संतान और दिन की संतान हो, हम न रात के हैं, न अंधकार के हैं, इसलिए हम औरों की नाई सोते न रहें, पर जागते और सावधान रहें, क्योंकि जो सो वे रात ही को सोते हैं, और जो मतवाले होते हैं, वे रात ही को मतवाले होते हैं। पर हम जो दिन के हैं विश्वास और प्रेम की जिलम पहन कर और उधार की आशा का टोप पहन कर साफधान रहें, क्योंकि परमेश्वर ने हमें क्रोथ के लिए नहीं, परन तो इसलिए ठहराया है कि हम अपने प्रभू यिशु मसीह के द्वारा उधार प्राग करें, वो हमार एक दूसरे को शांती दो, और एक दूसरे की उन्नती के कारण बनो, निदान, तुम ऐसा करते भी हूँ और हे भाईयो, हम तुम से विनती करते हैं, कि जो तुम में परिश्रम करते हैं, और प्रभू में तुम्हारे अगुए हैं, और तुम्हें शिक्षा देते हैं, उन्हें मानो, और उनके काम के कारण प्रेम के साथ उनको बहुत ही आदर के योग्य समझाओ, आपस में मेल मि आपसे रहो और है भाईयों हम तुम्हें समझाते हैं कि जो ठीक चाल नहीं चलते उनको समझाओ कायरों को डाढ़स्तो निर्बलू को संभालो सब की और सहनशीलता दिखाओ सावधान कोई किसी से बुराई के बदले बुराई ना करे पर सदा भलाई करने पर तत्पर हो आपस में और सबसे भलाई ही की चेश्टा करों सदा आनंदित रहो निरंतर प्रार्थना में लगे रहो हर बात में धन्यवात करो क्योंकि तुम्हारे लिए मसीही येश्व में परमेश्वर की यही इच्छा है आत्मा को ना बुझाओ भविश्य द्वानियों को तुछ ना जानू सब बातों को पर्खो जो अच्छी है उसे पकले रहो सब प्रकार की बुराई से बचे रहो शान्ती का परमेश्वर आप ही तुम्हें पूरी रीती से पवित्र करें और तुम्हारी आत्मा और प्राण और देह हमारे प्रभु यीश्व मसीह के आने तक पूरे पूरे और निर्दोश सुरक्षित रहें तुम्हारा बुलाने वाला सच्चा है और वो ऐसा ही करेगा देता हूं कि ये पत्री सब भाईयों को बढ़कर सुनाई चाहे हमारे प्रभु यीश्व मसीह का अनुक्रह तुम पर होता रहे